खाल अपर इसब कर साथ होंगे आज है प्राक्टिस स्कॉस चार्डटूज का जो इस पहले मेरे नहीं बताऊंगा थो उड़ी उपर बने रहे साइज अब्रेल टॉप धालगेट डिक operate क्टान Euer a नृर्ट यहां तो वेड़ीओ पर बने रहे सब्लाइन एक अब अभी जो वेट लगा है वो 70 किलो है 70 केजी से 3 का राप्रेशन सब्सक्राइब लिए 70 किलो से था 70 से 3 का राप्रेशन तो आगे का भी सारा वीडियो में पुरा वीडियो नहीं दिखाऊंगा तो टॉप का चार पांस वीडियो आपको जरूर जिखाऊंगा तो देखिए आज का टार्गेट क्या है तो वीडियो पर कंटिन्यू रही है अभी जो वेट है वो 120 केजी है जाँ झालियो yeah speed enfim एजए वल्य के खवाग एजए वो लो कुल लो वह लो वह लो वाट पंडर लगा दिया है वेट गलत लग जाने करन दुबारा थेंट ये वर नेटी था अभी आगे और जाएगा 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 वो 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 आपर नाइन मुट्स जाएन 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 ये सिर्वार! ये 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 220 kg तो देखा भी आपने अभी आज का जो स्क्वाड का प्रक्टिस था वो मैंने 220 kg ड्युक्त किया है जिसमें तीन जो प्लेट है वो पचीश का है तीनो ये प्लेट पचीश का है ये बीस का है और ये पांच का है तो औरिनेल वेट से 220 kg कंप्लीट आज स्कॉाइट हुआ जो टार्गेट है स्कॉाइट का 300 kg है तो 80 kg दूर है तो एक साल के बाद जो सिन्या नेशनल है 2024 मेस क्लासिक सिन्या नेशनल क्लासिक पाउर लिफ्टिंग चैंपेंशिप उसके लिए जो टार्गेट है 300 kg उसमें आज 220 kg दन 80 kg अभी बाकी है तो आप लोग की दूआ से आप लोग की अशिर्वात से बढ़िया जा रहा है आफ्टर 9 मंक्स प्रैक्टिस मैंने स्टार्ट किया है तो आज का जो टार्गेट था वो कंप्लीट हुआ है तो आप लोग को अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक यू सो मच मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बाई बाई